Hello and welcome to हमारी आपकी रसोई से। आजकल की सिचुएशन में जब सब वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं और हेल्पर्स भी नहीं आ रही हैं, पर कुछ मनपसंद खाने का भी मन करता है, तो Easy To Cook series में आज बनाएंगे सबकी फेवरेट rajma, उसके साथ pyaaz ke chawal. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने एक कप rajma लिए थे, इन्हें अच्छी तरह से धोकर ओवरनाइट सोक कर लिया था। इन केस आपने rajma नहीं सोक करे हैं और rajma बनाने का मन है तो आप rajma को अच्छे से धो लें और उन्हें एक कैसरोल लेकर या कोई भी बर्तन लेकर तेज़ गर्म पानी डालकर एक घंटे के लिए ढककर रख दें। इस तरह से आपके rajma सोक हो जाएंगे। एक प्रेशर कुकर लेंगे, उसमें ये rajma डाल लेंगे। ऐड करेंगे तीन कप पानी, ऐड करेंगे टू टीस्पून नमक और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। इसका ढक्कन लगाकर फर्स्ट विसल आने तक हाई फ्लेम पर रखेंगे, फिर गैस को मीडियम स्लो करके पंद्रह मिनट तक कुक करेंगे। पंद्रह मिनट हो गए हैं, गैस ऑफ कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। जितने हमारा प्रेशर कुकर ठंडा हो रहा है, हम इसमें इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। ये मैंने एक प्याज ली है, इसको फाइनली चॉप कर लिया है। साथ में ले रही हूँ छः लहसुन की कलियाँ। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। चार टमाटर, ये थोड़े छोटे साइज़ के हैं, अगर आपके पास थोड़े बड़े साइज़ के हों तो आप दो ले लें। एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च। इन सभी चीज़ों का मिक्सर ग्राइंडर में प्योरे बना लेंगे। आप चाहें तो इन्हें फाइनली चॉप भी कर सकते हैं। प्योरी तैयार है। एक पैन गरम करेंगे, ऐड करेंगे एक टेबलस्पून घी। आप चाहें तो ऑयल जो भी आप यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं। ऐड करेंगे एक टीस्पून जीरा। जीरा लाल हो गया है। ऐड करेंगे प्याज और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। देखिए प्याज गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब इसमें हम ऐड करेंगे ये टोमेटो प्यूरी, साथ ही ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नमक। हमने rajma में नमक डाल दिया था, अब बस सिर्फ ग्रेवी के हिसाब से डालना है। वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर, टू टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून से थोड़ा कम लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हमने इसमें अभी गरम मसाला पाउडर भी डालना है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसे कवर करके मीडियम स्लो गैस पर तीन से चार मिनट तक कुक होने देंगे, लेकिन बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि मसाले नीचे लगे नहीं।
चार मिनट हो गए हैं, लेकिन अभी ग्रेवी में थोड़ी सी कसर है। इसे हम दो से तीन मिनट के लिए और कुक होने देंगे ताकि इसका मसाला थोड़ा ड्राई हो जाए और घी छोड़ने लगे। तकरीबन तीन मिनट हो गए हैं। ये देखिए ग्रेवी ने घी छोड़ना शुरू कर दिया है। इसका मतलब हमारी ग्रेवी बिल्कुल तैयार है। प्रेशर कुकर का प्रेशर पूरी तरह से रिलीज हो गया है। इसे अब खोल लेते हैं और rajma चेक कर लेते हैं। ये देखिए rajma पूरी अच्छी तरह से गल गए हैं। इसमें ऐड कर देंगे मसाला जो हमने अभी तैयार करा था और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ऐड करेंगे एक टीस्पून आमचूर पाउडर, इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर मीडियम गैस पर एक विसल आने तक कुक कर लेंगे ताकि इसमें जो हमने मसाले ऐड करे हैं वो अच्छी तरह रम जाएं, उनका फ्लेवर rajma में अंदर तक चला जाए। देखिए विसल आ गई है, गैस ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। जितने हमारा प्रेशर कुकर ठंडा होता है हम बना लेते हैं प्याज वाले चावल। आप ट्राई करिएगा, ये rajma के साथ बहुत टेस्टी लगते हैं। इसके लिए मैंने ये दो कप बॉइल्ड राइस लिए हैं और दो प्याज एकदम महीन कटी हुई। एक पैन गरम करेंगे और इसमें लेंगे एक टेबलस्पून घी। मैं यहाँ घी ले रही हूँ क्योंकि चावल में घी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ऐड करेंगे हाफ टी स्पून जीरा। जीरा अच्छे से लाल हो गया है। इसमें ऐड करेंगे प्याज। प्याज लाइट पिंक होने तक सौते कर लेंगे। देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है, बस हमें इतना ही भूनना है। इस, इसमें ऐड करेंगे एक हरी मिर्च लंबी कटी हुई, ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालें। ऐड करेंगे हमारे राइस, डालेंगे हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हरा धनिया। इन्हें बहुत हल्के हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस इस बात का ध्यान रखिएगा, जब बॉइल्ड राइस इसमें डालें तो वो थोड़े ठंडे करके डालें, नहीं तो चलाने में वो बहुत जल्दी टूट जाएंगे। लीजिए तैयार हो गए हमारे प्याज वाले चावल। Rajma का प्रेशर कुकर भी ठंडा हो गया है, इसे खोल लेते हैं। अरे वाह, देखिए कितना सुंदर कलर आया है, खुशबू भी बहुत बढ़िया आ रही है। ऐड करेंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और बारीक कटा हरा धनिया। इन्हें मिक्स कर लेंगे। इन्हें सर्विंग डिश में निकाल लेते हैं।
तो लीजिए, तैयार है सबके मनपसंद चहेते rajma chawal. तो आप भी इसे बनाएं और अपने एक्सपीरियंस ज़रूर से शेयर करके बताएं कि आपको कैसे लगे। साथ ही कमेंट करके डिशेस के सजेशन दें जो आप घर पर बनाना चाहते हैं, ताकि मैं उनकी वीडियोस अपलोड कर सकूं। मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Stay fit, stay healthy.